नमस्कार, मैं उमा पाल, आप देख रहे हैं धौलपुर जिले की जनता का सबसे लोकप्रिय चैनल फर्स्ट ट्रैक। आइए अब बढ़ते हैं खबरों की ओर।
किसान इकतीस तक कराएं ई के वाई सी, अन्यथा नहीं मिलेगी आगामी किस्त की राशि। ए डी एम। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि के सभी लाभार्थी किसानों की पोर्टल पर ऑनलाइन पहचान ई के वाई सी सुनिश्चित कराई जानी है। धौलपुर के अतिरिक्त जिला कलेक्टर सुदर्शन सिंह तोमर ने बताया कि ऑनलाइन पहचान ई के वाई सी की प्रक्रिया के तहत लाभार्थी कृषक द्वारा।
पुलिस का समय व सरकार का डीजल बचाने एस पी ने की नई पहल। जिले भर के थानाधिकारियों की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से ली बैठक। धौलपुर के I T I engineer S P Dharmendra Singh एक के बाद एक नई पहल कर रहे हैं। उन्होंने बदमाश, मजनू एवं अवैध गतिविधियों पर लगाम लगाने अब तक ड्रोन का उपयोग कर कई सराहनीय कार्रवाई की। अब उन्होंने पुलिस की कीमती समय और सरकार का डीजल बचाने के लिए नई पहल की है, जिसके तहत उन्होंने मंगलवार को वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से धौलपुर जिले भर के थानाधिकारियों की बैठक ली, जिसमें कानून व्यवस्था बनाने के लिए आवश्यक दिशा निर्देश दिए। धौलपुर जिले में यह पहला मौका है जब किसी एस पी ने जिले भर के थाना प्रभारियों की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बैठक ली है, जिसमें एस पी ने कानून व्यवस्था की स्थिति की समीक्षा करते हुए पुलिस मुख्यालय से प्राप्त निर्देशानुसार कार्रवाई करने सहित कानूनी व्यवस्था बनाए रखने के संबंध में आवश्यक दिशा निर्देश दिए हैं। उन्होंने आदतन अपराधियों के विरुद्ध कम से कम कार्रवाई करने, टॉप टेन अपराधियों को चिन्हित कर लिस्ट तैयार करने, अपराधियों के डायजियर तैयार करने सहित पुलिस मुख्यालय से चलाए जा रहे अभियानों की प्रगति की समीक्षा करते हुए अधिक से अधिक कार्रवाई कर उनकी पालना सुनिश्चित कराने के निर्देश दिए हैं। एस पी ने इनामी एवं वांछित अपराधियों की शीघ्र गिरफ्तारी, संपत्ति संबंधी अपराधों, चोरी, नकबजनी व लूटपाट जैसी वारदातों के शीघ्र खुलासे कर सहित थानाधिकारियों को प्रभावी रात्रि गश्त करने के निर्देश दिए गए हैं। इसके साथ ही ग्राम रक्षक दलों, सी एल जी व पुलिस मित्रों के साथ बैठक कर एक समन्वय स्थापित करने के निर्देश दिए। इसके साथ ही आगामी दीपावली के त्योहार पर कानून व्यवस्था बनाए रखने के भी निर्देश दिए हैं। नई पहल से बचेगा पुलिस का समय।
एस पी धर्मेंद्र सिंह की नई पहल से पुलिस का कीमती समय बचेगा, क्योंकि अब तक बैठक के लिए जिले भर के थानाधिकारी को पुलिस अधीक्षक कार्यालय धौलपुर आना पड़ता था, जहां आने जाने में ही कई घंटे बर्बाद हो जाते थे। कई पुलिस थाने तो जिला मुख्यालय से इतनी दूर है कि उनका लगभग पूरा दिन सा खराब हो जाता है। इसके अलावा कई थानों पर सरकारी एक ही गाड़ी है। ऐसे में जब थाना प्रभारी सरकारी गाड़ी को लेकर धौलपुर बैठक में आ जाते थे तो क्षेत्र में सरकारी कार्य के लिए पुलिस को आने जाने में परेशानियों का सामना करना पड़ता था, जिससे अब राहत मिलेगी। इसके अलावा सरकार के डीजल की भी अच्छी खासी बचत होगी, जिससे I T I engineer S P Dharmendra Singh की इस पहल की पुलिस महकमे में काफी सराहना की जा रही है। की जा
बीएड के अभ्यर्थियों ने मुख्यमंत्री के नाम जिला कलेक्टर को दिया ज्ञापन, अध्यापक लेवल दो के पद बढ़ाने की मांग। बीएड के अभ्यर्थियों ने मंगलवार को कलेक्ट्रेट धौलपुर पहुंचकर विरोध प्रदर्शन किया। इसके बाद मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के नाम धौलपुर जिला कलेक्टर अनिल कुमार अग्रवाल को ज्ञापन सौंपा, जिसमें अध्यापक लेवल दो के पद बढ़ाकर इकतीस हजार पाँच सौ करने की मांग की गई। ज्ञापन में बताया गया है कि rajasthan के मुख्यमंत्री एवं शिक्षा मंत्री बी डी कल्ला ने बजट सत्र दो हज़ार बाईस में घोषणा की थी कि स्कूल शिक्षा के कुल छियालीस हजार पाँच सौ पदों पर भर्ती की जाएगी, जिसमें से अध्यापक लेवल प्रथम के पंद्रह हजार और अध्यापक लेवल दो के इकतीस हजार पाँच सौ पदों पर भर्ती की जाएगी। इसमें से अध्यापक लेवल दो के पद घटाकर मात्र पच्चीस हजार पाँच सौ कर दिए हैं। ज्ञापन में मांग की गई है कि सरकार अपनी घोषणा के अनुसार अध्यापक लेवल दो के पद बढ़ाकर इकतीस हजार पाँच सौ करे। ज्ञापन देते समय संतोष, रामेंद्र, नवीन, रवि कुशवाहा, सुशील आदि अभ्यर्थी मौजूद रहे।
मैं संतोष कुशवाहा रीट लेवल टू का अभ्यर्थी हूँ। गहलोत सरकार ने रीट दो हज़ार बाईस बजट में घोषणा की थी कि बासठ हज़ार पदों पर भर्ती की जाएगी, जिसमें पंद्रह हज़ार पदों पर रीट लेवल वन की नियुक्ति दे दी गई। बाकी के छियालीस हज़ार पाँच सौ पदों पर इसमें से पंद्रह हज़ार पदों पर एल वन की भर्ती की जाएगी और इकतीस हज़ार पाँच सौ पदों पर रीट लेवल टू की भर्ती आयोजित की जाएगी, ऐसी घोषणा की थी। लेकिन कल सी एम गहलोत साहब ने भर्ती परीक्षा छियालीस हज़ार पाँच सौ भर्ती परीक्षा के लिए पदों का वर्गीकरण किया, जिसमें रीट लेवल टू के लिए पच्चीस हज़ार पाँच सौ पदों के लिए वर्गीकरण किया है और रीट लेवल वन के लिए इक्कीस हज़ार पदों का वर्गीकरण किया है, जिसमें से देखा जाए तो रीट लेवल टू विद्यार्थियों की पहले भी भर्ती परीक्षा को निरस्त कर दिया गया है और अब उनके साथ नाइंसाफी की गई है, उनके पदों में कटौती की गई है। गहलोत साहब से हम ये कहना चाहेंगे कि रीट लेवल पद जो लेवल टू के पद हैं उनको इकतीस हज़ार से बढ़ा पच्चीस हज़ार पाँच सौ से बढ़ाकर इकतीस हज़ार पाँच सौ पर भर्ती की जाए।
आधार कार्ड लाओ, मोबाइल ले जाओ और पैसा बाद में आसान किस्तों में चुकाओ। साथ में दीपावली के अवसर पर प्रत्येक मोबाइल की खरीद पर गिफ्ट पाओ। पूरे धौलपुर जिले में मोबाइल फाइनेंस की सुविधा उपलब्ध। हमारे यहाँ Samsung, OnePlus, Vivo, Oppo, Realme आदि सभी कंपनियों के मोबाइल उचित रेट पर मिलते हैं। फोल्डर, टच डिस्प्ले सहित मोबाइल की रिपेयरिंग का पूरा कार्य ग्वालियर की रेट पर किया जाता है। एक बार जरूर पधारें। श्री अग्रसेन मोबाइल पॉइंट, मंडी के गेट के बगल में, bus stand Dholpur. Proprietor Vishnu Mittal. अब फर्नीचर और इलेक्ट्रॉनिक सामान एक ही छत के नीचे उपलब्ध। हमारे यहाँ डबल बेड, ड्रेसिंग टेबल, अलमारी, centre table, sofa set, fridge, washing machine, cooler आदि सामान उचित रेट पर मिलता है। एल जी व त्रिवेणी अलमारी के अधिकृत विक्रेता। हमारे यहाँ सभी प्रकार का फर्नीचर ग्राहक की पसंद से तैयार भी किया जाता है। एक बार सेवा का मौका अवश्य दें। आपकी अपनी दुकान Braj Madhav furniture and electronics, राजाखेड़ा bypass, Kalimai road, Ummedi Nagar colony, Dholpur.
जिला कलेक्टर ने किया अस्पताल व स्कूल का औचक निरीक्षण, अनुपस्थित मिले कार्मिकों के खिलाफ कार्यवाही के निर्देश। धौलपुर जिला कलेक्टर अनिल कुमार अग्रवाल ने सोमवार को सैंपऊ क्षेत्र के तसीमो चिकित्सा संस्थान, पशु चिकित्सालय एवं विद्यालय का औचक निरीक्षण किया। निरीक्षण के दौरान उन्होंने पशु चिकित्सालय में गंदगी को देखकर नाराजगी जाहिर की। उन्होंने निर्देश देते हुए कहा कि स्थानीय फंड से चिकित्सालय की सफाई व्यवस्था दुरुस्त करवाएं। निरीक्षण के दौरान विद्यालय में चार कार्मिक अनुपस्थित मिले, जिनके विरुद्ध अनुशासनात्मक कार्यवाही करने के लिए मुख्य जिला शिक्षा अधिकारी को निर्देश दिए। प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र तसीमों पर निरीक्षण के दौरान चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना से संबंधित पुरानी आई ई सी सामग्री चस्पा थी। उन्होंने नाराजगी जताते हुए आई ई सी सामग्री चस्पा करने के निर्देश दिए। सरमथुरा में शुद्धि के लिए युद्ध अभियान शुरू, तीन प्रतिष्ठानों से लिए सैंपल। एस डी एम राधेश्याम मीणा के नेतृत्व में की गई कार्यवाही। दीपावली के त्योहार को देखते हुए राज्य सरकार द्वारा शुद्ध के लिए युद्ध अभियान चलाया जा रहा है, जिसके तहत मंगलवार को सरमथुरा कस्बे में अचानक प्रशासन और खाद्य विभाग की संयुक्त टीम ने मिलावटखोरों के खिलाफ कार्यवाही की है, जिसमें कस्बे के दो मिष्ठान विक्रेताओं के यहां से बेसन का लड्डू और मिल्क केक के नमूने लिए गए। वहीं एक दूध की डेयरी से घी का सैंपल लिया गया। खाद्य पदार्थों की जांच के लिए आई टीम का नेतृत्व कर रहे एस डी एम राधेश्याम मीणा ने बताया कि दीपावली पर उपभोक्ताओं को खाद्य वस्तुएं और मिष्ठान शुद्ध मिल सके, इसको लेकर खाद्य एवं सुरक्षा विभाग, स्वास्थ्य विभाग एवं प्रशासन द्वारा शुद्ध के लिए युद्ध अभियान चलाया जा रहा है, जिसमें मंगलवार को कस्बे में शुद्ध के लिए युद्ध अभियान के तहत तीन नमूने टीम द्वारा एकत्रित कर किए गए, जिसमें दिनेश मिष्ठान भंडार की दुकान से बेसन का लड्डू का सैंपल, मनोज मिष्ठान भंडार की दुकान से मिल्क केक का सैंपल और गिरिराज दूध डेयरी पर से घी का नमूना लिया गया। इन नमूनों को अब अलवर प्रयोगशाला में जांच के लिए भेजा जाएगा, जहां से रिपोर्ट मिलने के बाद कार्यवाही की जाएगी। तीन चार गाड़ियों में पुलिस के साथ जब खाद्य एवं सुरक्षा विभाग की टीम बाजार में नमूने लेने के लिए पहुंची तो बाजार के दुकानदारों में हड़कंप मच गया। कार्यवाही के दौरान food inspector Padam Singh Parmar, A S I Jagdish Sharma सहित खाद्य विभाग और पुलिस प्रशासन की टीम मौजूद रही।
जैसा कि आप सभी जानते हैं कि दिनों शुद्ध के लिए युद्ध अभियान चल रहा है दिवाली के त्यौहार को देखते हुए। तो आज हमने सरमथुरा में एक तो मावा बनाने वाली जो फैक्ट्री है वहाँ से सैंपल लिए और एक दो, दो हलवाइयों के सैंपल लिए, दूसरी कार्रवाई जारी है। ये सैंपल हम अलवर भेजेंगे, इस सैंपल में जो भी रिपोर्ट आएगी उसके आधार पर कार्रवाई।
राजपूत समाज ने मनाया चक्रवर्ती सम्राट मिहिर भोज जन्मोत्सव। युवा राजपूत सभा राजाखेड़ा के ब्लॉक अध्यक्ष लोकेंद्र सिंह परिहार के संयोजन में क्षत्रिय सम्राट मिहिर भोज का जन्मोत्सव धूमधाम से मनाया गया। कार्यक्रम की अध्यक्षता करते हुए राजपूत समाज के अध्यक्ष भागीरथ सिंह सिकरवार ने सामाजिक एकता की बात कही। इस अवसर पर शिवशंकर परिहार, मंजन जादौन, विश्वेंद्र भदौरिया, आशीष भदौरिया, मटरू ठाकुर, जितेंद्र सिंह, मेंडिश ठाकुर, भीम जादौन, विनोद तोमर, दीपक परिहार, दीवान सिंह बांकुरे, हेमंत जादौन, प्रमोद जादौन, मनोज राघव, राघवेंद्र सिंह, ललित सिंह, हरिवीर सिंह सहित अन्य राजपूत समाज के युवा मौजूद रहे। लोक अदालत के सफल आयोजन के लिए बैंक अधिकारियों की ली बैठक। rajasthan राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण जयपुर के निर्देश पर बारह नवंबर दो हज़ार बाईस को चतुर्थ राष्ट्रीय लोक अदालत का आयोजन किया जाएगा, जिसके सफल आयोजन के लिए जिला विधिक सेवा प्राधिकरण की सचिव व अपर जिला एवं सेशन न्यायाधीश धौलपुर सुनीता मीणा द्वारा बैंक के अधिकारी गण के साथ मीटिंग का आयोजन किया गया। बैठक में सचिव मीणा द्वारा अधिकारी गण से राष्ट्रीय लोक अदालत के माध्यम से राजीनामा योग्य विभिन्न प्रकृति के लंबित एवं प्री लिटिगेशन के अधिक से अधिक प्रकरणों को चिन्हित कर निस्तारित करने के निर्देश दिए।
बैठक में यह भी निर्णय लिया गया कि बीस अक्टूबर दो हज़ार बाईस को बैंक से संबंधित प्रकरणों के निस्तारण के लिए प्री काउंसलिंग कैंप का आयोजन कचहरी परिसर धौलपुर में किया जाएगा, जिसमें सभी बैंकों के प्रतिनिधि एवं अधिकारी गण उपस्थित रहेंगे। यदि कोई पक्षकार अपना लोन संबंधी विवाद या अन्य कोई बैंक से संबंधित विवाद का निस्तारण करवाना चाहता है तो वह बीस अक्टूबर दो हज़ार बाईस को कचहरी परिसर धौलपुर में सुबह दस बजे उपस्थित होकर अपने प्रकरण का निस्तारण करवा सकता है। मीटिंग में एल डी एम अशोक कुमार, विजय शर्मा, धीरज कुमार सिंह, वासिम हुसैन, पीयूष गुप्ता, शशि देवी पाल आदि अधिकारीगण मौजूद रहे।
खुशखबरी खुशखबरी खुशखबरी, धौलपुर जिले में पहली बार mobile, laptop, A C, washing machine, fridge, deep fridge आदि इलेक्ट्रॉनिक सामान आकर्षक छूट ऑफर उपलब्ध, वह भी आसान किस्तों पर। आधार कार्ड व पैन कार्ड लाएं और बिना ब्याज के कोई भी सामान घर ले जाएं। हमारे यहाँ Samsung, Oppo, Vivo, Realme, OnePlus, iPhone आदि कंपनियों के मोबाइल मिलते हैं। डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड पर आकर्षक cashback offer, E M I की सुविधा भी उपलब्ध। तो देर किस बात की, जल्दी कीजिए, जल्दी आइए। Anurag mobile centre, bus stand के पास, संतर रोड, धौलपुर। मोटापा घटाएं या वजन बढ़ाएं? क्या आप मोटापा, बढ़ते वजन व फैट को कम करना चाहते हैं या दुबलेपन से वजन को बढ़ाना चाहते हैं? क्या आपके भी बढ़ते वजन के कारण थकान, आलस, पैरों में दर्द, पैदल नहीं चल पाना, एसिडिटी व घुटनों में दर्द रहता है? तो आइए हमारे पास और एक महीने में तीन से छह किलो तक वजन घटाएं व वजन बढ़ाएं, वो भी बिना भूखे रहे, बिना जिम जाए, बिना किसी साइड इफेक्ट के। आज ही हमसे संपर्क करें। रजत मित्तल वेलनेस कोच एवं miss Dimple Mittal wellness coach, पता Ashirwad hotel and restaurant, Mittal colony के सामने, बाड़ी रोड, धौलपुर।
नगर परिषद धौलपुर में आई आठ कचरा संग्रहण गाड़ी, सभापति खुशबू सिंह ने की पूजा अर्चना। नगर परिषद धौलपुर में कचरा गाड़ियों के बेड़े में आठ नई गाड़ियां कचरा संग्रहण के लिए और आ गई हैं, जो शहर में से कचरे का संग्रहण करेंगी, जिससे शहरवासियों और कर्मचारियों को राहत मिलेगी। इन आठ नई गाड़ियों का सभापति खुशबू सिंह ने विधिवत पूजा अर्चना की। नगर परिषद में कचरा गाड़ी की कमी के चलते कर्मचारियों को खासी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा था और शहरवासियों को भी परेशानी हो रही थी। जब इस परेशानी की जानकारी सभापति खुशबू सिंह को मिली तो उन्होंने कर्मचारियों एवं अधिकारियों से बात की तो यह बात सामने आई कि परिषद में कचरा संग्रहण की गाड़ियों की कमी है। इस पर सभापति ने अधिकारियों को आदेश दिए कि नई गाड़ियां मंगवाई जाए।
जिसके तहत ये आठ गाड़ियां मंगवाई गई हैं। गाड़ियों की पूजा अर्चना करने के बाद सभापति खुशबू सिंह ने कहा कि नगर परिषद के बेड़े में आठ नई और गाड़ियां जुड़ गई हैं। इससे अब कचरा भरने में कोई परेशानी नहीं आएगी। इस मौके पर आयुक्त लजपाल सिंह, अधिशासी अभियंता ब्रजमोहन मंगल, भारत परमार सहित अन्य कर्मचारी मौजूद रहे। बुधवार को विभिन्न इलाकों में चार घंटे बंद रहेगी बिजली। विद्युत निगम धौलपुर के कनिष्ठ अभियंता ग्रामीण बलवीर सिंह ने बताया कि तैंतीस बटा ग्यारह केवी सब स्टेशन बकचोली खार का मरम्मत कार्य उन्नीस अक्टूबर बुधवार को किया जाएगा, जिस कारण बुधवार को सुबह दस बजे से दोपहर दो बजे तक संबंधित सब स्टेशन से निकलने वाले ग्यारह केवी बोधपुरा, बरेठा, सियापुरा, दयेरी, मौजा का नगला, कोल्ड व बरेठा चौकी फीडरों से संबंधित क्षेत्रों की विद्युत आपूर्ति बंद रहेगी। अल्पसंख्यक छात्रवृत्ति आवेदन की अंतिम तिथि इकतीस अक्टूबर। अल्पसंख्यक समुदाय के छात्र छात्राओं को आर्थिक सहायता प्रदान कर स्वैच्छिक उन्नयन के लिए संचालित पोस्ट मैट्रिक एवं मेरिट कम मीन्स तथा बेगम हजरत महिला छात्रवृत्ति योजना के लिए धौलपुर जिले में शिक्षण संस्थान में अध्ययनरत विद्यार्थियों के लिए online N S P portal पर आवेदन की अंतिम तिथि इकतीस अक्टूबर निर्धारित की गई है। धौलपुर के अल्पसंख्यक कल्याण अधिकारी सीमा कुमारी ने बताया कि अल्पसंख्यक समुदाय के विद्यार्थियों को ऑनलाइन पोर्टल पर दस्तावेज अपलोड कर आवेदन पत्र में आवश्यक दस्तावेज की छाया प्रति अध्ययनरत शिक्षण संस्थाओं में जमा करना होगा। साथ ही शिक्षण संस्थानों को ऑनलाइन प्राप्त आवेदन पत्रों को जांच कर पंद्रह नवंबर तक ऑनलाइन अग्रेषित करना होगा। शरद मेले में दुकानदारों को नहीं आने देंगे कोई परेशानी, सभापति खुशबू सिंह। सभापति ने किया मेले की व्यवस्थाओं का निरीक्षण। नगर परिषद धौलपुर द्वारा आगामी दिनों में आयोजित किए जाने वाले शरद महोत्सव मेले का सभापति खुशबू सिंह ने निरीक्षण किया और दुकानदारों से बातचीत कर उन्हें आश्वासन दिया कि मेले में किसी प्रकार की परेशानी दुकानदारों को नहीं होने दी जाएगी। सभापति ने कहा कि मेले में आए दुकानदारों का विशेष ख्याल रखा जाएगा और उन्हें सभी सुविधा मुहैया कराई जाएगी। उन्होंने कहा कि शरद महोत्सव धौलपुर की पहचान है, इसलिए इस वर्ष और भी बेहतर लगाया जाएगा और दुकानदारों का भी विशेष ख्याल रखा जाएगा, क्योंकि मेले में दूर दराज से दुकानदार आते हैं, जिनके लिए धौलपुर का एक अच्छा मैसेज जाए। इस दौरान दुकानदारों ने उनका आभार जताया। इस मौके पर आयुक्त लजपाल सिंह सहित अन्य कर्मचारी मौजूद रहे।
बाड़ी हॉस्पिटल में Ajmer I R L lab की टीम ने किया निरीक्षण। माइक्रोबायोलॉजिस्ट डॉक्टर तरुणा पाटनी और डॉक्टर गौरव ने निरीक्षण के दौरान कहा कि दो हज़ार पच्चीस तक टी बी मुक्त भारत हो, इसके लिए हमें और अच्छे से एन टी ई पी program को सुचारू रूप से आगे लाना होगा। इस तरह जो काम चल रहा है उसे और अच्छे तरीके से करें, जिससे दो हज़ार पच्चीस तक टी बी मुक्त भारत हो। साथ ही डॉक्टर पाटनी ने जयंत शर्मा की तारीफ करते हुए कहा कि जयंत ने अजमेर में भी अच्छा कार्य किया था। बाड़ी हॉस्पिटल में लैब स्टाफ में लैब टेक्नीशियन जयंत शर्मा ने कहा कि टी बी मुक्त भारत हो, इसके लिए हम और program को बढ़ावा देंगे, जिससे कि हमें अच्छी उपलब्धि हासिल होगी। दो हज़ार पच्चीस में टी बी मुक्त भारत हो सकेगा। इस अवसर पर technical officer Yashveer Parmar, senior technical officer Rajan Parasar, senior lab technician Puneet Jindal, Mubina Bano, Ashok आदि स्टाफ मौजूद रहा।
नवरात्रि एवं दीपावली धमाका, प्रत्येक मोबाइल की खरीद पर पाइए निश्चित उपहार। हमारे यहाँ सभी कंपनियों के मोबाइल मिलते हैं। मोबाइल फाइनेंस की सुविधा भी उपलब्ध। पहले आओ पहले पाओ के आधार पर उपहार स्कीम। सभी तरह के मोबाइल की accessory, smart watch, Bluetooth speaker आदि भी उचित रेट पर मिलते हैं। एक बार जरूर पधारें। सबसे पुरानी एवं सबसे विश्वसनीय आपकी अपनी दुकान jet tele communication, P N B bank के ए टी एम के पास, संतर road Dholpur. Proprietor Rohit Singh. Dholpur में खुला जिले का सबसे बड़ा फर्नीचर शोरूम, जहां मिलती है घर और ऑफिस के फर्नीचर की हर तरह की रेंज। दीपावली के अवसर पर महाछूट ऑफर, डबल बेड, सोफा, अलमारी, गद्दे, सभी प्रकार के ऑफिस और घर का furniture, dressing table, centre table, dining table, शादी विवाह के लिए अच्छा, सुंदर और टिकाऊ फर्नीचर। कोरफोम व स्लीप वेल कंपनी के अधिकृत विक्रेता। घर के साइज और पसंद के अनुसार फर्नीचर बनाया भी जाता है। एक बार जरूर पधारें। ए you furniture, छोर वाली माता के बगल में, वाड़ी रोड धौलपुर। प्रोपराइटर आकाश अग्रवाल।
संभाग स्तरीय खेलकूद एवं सांस्कृतिक प्रतियोगिता का हुआ समापन। संभाग स्तरीय कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय खेलकूद एवं सांस्कृतिक प्रतियोगिता का समापन समारोह मुख्य अतिथि धौलपुर जिला कलेक्टर अनिल कुमार अग्रवाल एवं सी डी ई ओ मुकेश कुमार गर्ग की अध्यक्षता में हुआ। समापन समारोह कार्यक्रम का आयोजन अग्रसेन सेवा सदन स्टेशन रोड धौलपुर में जिला परियोजना समन्वयक समग्र शिक्षा धौलपुर की ओर से हुआ।
जिला कलेक्टर अनिल कुमार अग्रवाल ने बालिकाओं को संबोधित करते हुए कहा कि बेटियां आज हर क्षेत्र में अग्रणीय पायदान पर है। उन्होंने बेटियों से व्यवस्थाओं का जायजा लिया तो बेटियों ने हर्ष जताया। इस पर उन्होंने आयोजक मंडल संयोजिका एवं व्यवस्थापक के के गर्ग एवं सी डी ई ओ मुकेश गर्ग की सराहना करते हुए कहा कि खाने पीने सहित सभी व्यवस्थाएं उत्तम प्रकार की रही हैं। जिला कलेक्टर की प्रेरणा से दीपावली के अवसर पर समाज सेवी एवं व्यवसायी अग्रवाल समाज के प्रदेश अध्यक्ष गिरीश कुमार गर्ग द्वारा प्रतियोगिता में भाग लेने वाली बेटियों को उपहार स्वरूप मिठाई बांटी गई। पच्चीस हजार रुपए की राशि भामाशाह के रूप में कार्यक्रम अधिकारी के के गर्ग ने बालिकाओं को टी शर्ट एवं पच्चीस हजार रुपए की राशि ए पी सी विशाल गुप्ता ने पानी की मिल्टन बोतल तथा संयोजिका रश्मि कौशल ने इक्कीस हजार रुपए की राशि के विजेता खिलाड़ियों एवं अन्य को मेमोंटो भेंट किए। सी डी ई ओ मुकेश कुमार गर्ग ने प्रतियोगिता के आयोजकों एवं खिलाड़ियों को सफल आयोजन की बधाई व शुभकामनाएं दी। उन्होंने कहा कि जिला शिक्षा के क्षेत्र में लगातार प्रगति पर है। कार्यक्रम में विशिष्ट अतिथि ए पी सी बबीता पारासर, नोडल प्रधानाचार्य रणवीर रावत, संयोजिका रश्मि कौशल, मुख्य निर्णायक रश्मि राव, ए पी सी विशाल गुप्ता, कार्यक्रम अधिकारी के के गर्ग ने भी अपने विचार व्यक्त कर बालिकाओं का उत्साह बढ़ाया। इस अवसर पर कार्यक्रम अधिकारी राजेंद्र प्रसाद शर्मा, जिला जूडो संघ के अध्यक्ष माता प्रसाद शर्मा, व्यवस्था एवं मीडिया प्रभारी भगवान सिंह मीना, खेल प्रभारी एलिमेंट्री चौप सिंह, जिला सचिव बैडमिंटन संघ के जाकिर हुसैन, परवेज खान, सुष्मिता मिश्रा सहित अन्य निर्णायक व विभागीय कर्मचारी व खिलाड़ी उपस्थित रहे। पत्नी ने घर खर्च के लिए रुपए मांगे तो पति ने बेरहमी से पीटा। धौलपुर शहर के सदर थाना क्षेत्र के झीलकापुरा गांव में सोमवार रात को एक महिला की उसके पति ने बेरहमी से पिटाई कर दी। मारपीट में महिला गंभीर घायल हो गई। महिला को गंभीर हालत में जिला हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया। वहीं मामले में पुलिस ने रिपोर्ट दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। जानकारी के मुताबिक घायल महिला अंजलि उम्र बीस वर्ष पत्नी कल्याण की डेढ़ साल पहले शादी हुई थी। महिला का पति मजदूरी करता है और वह शराब का आदी है। घायल महिला ने बताया कि उसका पति पिछले आठ दस दिन से घर खर्च के लिए रुपए नहीं दे रहा था। घर खर्च के लिए पैसे मांगने पर उसका पति उसके साथ मारपीट करता था। महिला ने बताया कि सोमवार रात को जब उसका पति उसके साथ मारपीट कर रहा था तो उसने अपने माता-पिता को बुला लिया। माता-पिता के आने के बाद भी उसने लाठियों से महिला की पिटाई कर दी, जिसके बाद महिला को लेकर उसके माता-पिता जिला हॉस्पिटल पहुंचे।
जहां महिला का इलाज चल रहा है। वहीं महिला के परिजनों ने आरोपी पति के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज करा दी है। पुलिस ने बताया कि महिला की शिकायत पर पुलिस मामले की जांच कर रही है। जांच के बाद आरोपी के खिलाफ कार्यवाही की जाएगी।
कह रहा था कि रा, रात तुम दारू पी रहा है, मार रहा पीट रहा, मोड़ी खर्चा का पैसा मांगते है, चुंदरिया को मांगते है, दे रहा तो ना कछु। तो वो अब रोटी की जबरी करते है, रोटी कर रोटी कैसे कर दे, कुछ होगा जब ही तो कर देगी। लागत रहेगा नहीं न न ईंधन न कंडा न गैस, मैंने गैस भरा के तई दिन कर रही।
बसेड़ी कॉलेज में नव पंजीकृत स्वयंसेवकों का तीन दिवसीय कार्यक्रम संपन्न। राजकीय महाविद्यालय बसेड़ी में एन एस एस में नवपंजीकृत स्वयंसेवकों का तीन दिवसीय अभिविन्यास कार्यक्रम संपन्न हुआ। एन एस एस कार्यक्रम अधिकारी प्रदीप कुमार शर्मा ने बताया कि सत्र दो हज़ार बाईस तेईस के लिए पचास नवपंजीकृत एन एस एस स्वयंसेवकों को अभिप्रेरणा एवं प्रशिक्षण के लिए दिनांक पंद्रह से अठारह अक्टूबर तक ओरिएंटेशन कार्यक्रम आयोजित किया गया। एन एस एस कार्यक्रम प्रभारी प्रदीप कुमार शर्मा ने प्रथम दिवस में राष्ट्रीय सेवा योजना के उद्देश्य, गतिविधियों, सामाजिक सेवा कार्यक्रम आदि की विस्तृत जानकारी प्रदान की गई। द्वितीय दिवस में लक्ष्मीकांत शर्मा सहायक आचार्य द्वारा केंद्र और राज्य की योजनाओं की जानकारी, उपभोक्ता जागरूकता एवं सूचना के अधिकार और राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन की बहुमूल्य जानकारी उपलब्ध करवाई। दूसरे सत्र में राजेंद्र सिंह ने साक्षरता एवं युवाओं की भूमिका, जनसंख्या शिक्षा एवं परिवार कल्याण पर अपना उद्बोधन बच्चों को दिया। तृतीय दिवस में करिश्मा सोलंकी द्वारा स्वास्थ्य शिक्षा पर अपना व्याख्यान प्रस्तुत किया गया तथा कार्यक्रम प्रभारी के निर्देशन में पर्यावरण संरक्षण एवं पॉलीथीन मुक्त व स्वच्छ महाविद्यालय परिसर के अंतर्गत श्रमदान किया गया। कार्यक्रम के अंत में प्राचार्य सतीश कुमार त्रिगुणायत के उद्बोधन एवं मार्गदर्शन के साथ तीन दिवसीय ओरिएंटेशन कार्यक्रम का समापन हुआ। इस अवसर पर नव पंजीकृत पचास स्वयं सेवकों ने उत्साह के साथ भाग लिया। यूडी कॉलेज में एन सी सी कैडेट्स की भर्ती में बेटियों ने दिखाया हुनर। धौलपुर शहर के Pandit Umadatt girls P G college Dholpur में एन सी सी कैडेट्स की भर्ती की गई। महाविद्यालय के प्राचार्य डॉक्टर संतोषी लाल शर्मा ने बताया कि जिसके लिए सात राज गर्ल्स बी एन एन सी सी Kota से आई हुई टीम के सदस्य H A B N A Sarveshe Bhima एवं H A B N A Amarendra Kumar के द्वारा प्रातः सात बजे से एन सी सी कैडेट्स की भर्ती के लिए आई हुई छात्राओं की लिखित परीक्षा एवं शारीरिक दक्षता परीक्षा आयोजित की गई, जिसमें सत्ताईस छात्राओं ने भाग लिया। एन सी सी कैडेट्स की भर्ती के मापदंडानुसार बारह छात्राओं को योग्य माना गया, जिसकी अग्रिम कार्यवाही हेतु रिपोर्ट हेडक्वार्टर को भेज दी गई है। सीनियर छात्राओं ने परेड ड्रिल आदि में भाग लिया। अंडर ऑफिसर दिव्यांशी जादौन, श्वेता त्यागी एवं अर्चना पारासर की सक्रिय भूमिका रही। इस अवसर पर एन सी सी के सभी कैडेट्स उपस्थित रहे।
स्लीपवेल शोरूम में आपका स्वागत है। हमारी स्लीप प्रोडक्ट्स की विस्तृत श्रृंखला का अनुभव करने के लिए एक विश्व स्तरीय वातावरण जो आपको व्यक्तिगत आराम और सुखद नींद का अनुभव कराता है।
आज ही स्लीप वेल शोरूम पर आएं और स्लीप वेल मैटर्स खरीदें। साथ ही पाएं इक्कीस हजार रुपए तक के उपहार, मुफ्त चुनने का मौका। जो चाहो चुनो ऑफर। नियम व शर्तें लागू। पता K K traders, Nihalganj road, H D F C bank के सामने, कोठी, धौलपुर। अब खाने का असली स्वाद चाहिए तो royal bites hotel and restaurant आइए। हमारे यहाँ शुद्ध शाकाहारी खाना मिलता है, जिसमें कढ़ाई पनीर, शाही पनीर, दाल मखनी, दाल तड़का, दाल बुखारा आदि सभी तरह की स्वादिष्ट दाल और सब्जियां मिलती हैं। Chowmein, dosa, burger, pizza, pav bhaji, idli, Manchurian आदि फास्ट फूड, मिठाई, ice cream, hot and soft soup, manchow soup, mushroom soup मिलता है। केबिन सुविधा और ठहरने के लिए रूम की भी सुविधा उपलब्ध। एक बार जरूर पधारें। Royal Bites hotel and restaurant, police line के सामने, सैंपऊ रोड, धौलपुर। प्रोपराइटर पुरुषोत्तम गोस्वामी, महुआ खेड़ा वाले।
जिला आशान्वित कार्यक्रम को लेकर एस डी एम ने ली अधिकारियों की बैठक। राजाखेड़ा एस डी एम देवी सिंह ने उपखंड कार्यालय पर जिला आशान्वित कार्यक्रम को लेकर स्थानीय अधिकारियों की बैठक ली। बैठक में एस डी एम देवी सिंह ने बताया कि नीति आयोग भारत सरकार के निर्देशानुसार आशान्वित जिला कार्यक्रम को ब्लॉक लेवल तक ले जाकर ब्लॉक के संकेतक निर्धारित कर ब्लॉक लेवल पर मॉनिटरिंग करने के लिए निर्देश प्रदान किए गए। साथ ही ब्लॉक लेवल पर रैंकिंग जारी करने के लिए उनहत्तर ब्लॉक लेवल के संकेतक निर्धारित किए एवं विभिन्न विभागों से प्राप्त अगस्त दो हज़ार बाईस की प्रगति के आधार पर अगस्त दो हज़ार बाईस के लिए समग्र स्कोर एवं रैंक जारी की गई। साथ ही एस डी एम देवी सिंह ने बताया कि नीति आयोग द्वारा स्वास्थ्य एवं पोषण, शिक्षा, कृषि, जल संसाधन, वित्तीय समावेशन एवं कौशल विकास तथा आधारभूत संरचना के आधार पर देश भर में एक सौ बारह जिलों का चयन किया गया, जिसमें प्रदेश के पांच जिले हैं, जिनमें धौलपुर को भी शामिल किया गया है।
बैठक में ब्लॉक सांख्यिकी अधिकारी कमल किशोर मीणा ने विभाग की कार्यवाही के विषय में विस्तृत जानकारी दी। मेडिकल विभाग की सराहना करते हुए कहा कि जिला आशान्वित कार्यक्रम के संबंध में जिला कलेक्टर के द्वारा अगस्त दो हज़ार बाईस की प्रगति के आधार पर अगस्त दो हज़ार बाईस के लिए की जा रही समग्र स्कोर एवं रैंक में जिले में राजाखेड़ा को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। कृषि विभाग को निर्देश दिया है कि वह लोगों को ऑर्गेनिक कृषि के बारे में बताए और उन्हें फसल बीमा के फायदे तथा पॉली हाउस बनवाने के लिए प्रेरित करने का काम करे। पशुपालन विभाग को भी एस डी एम ने निर्देश जारी किए। इसके अलावा एस डी एम देवी सिंह ने जलदाय विभाग, महिला एवं बाल विकास विभाग व शिक्षा विभाग सहित अन्य को प्रगति लाने के लिए निर्देश जारी किए। बैठक में जलदाय विभाग के सहायक अभियंता गोविंद सिंह राजावत, ब्लॉक सांख्यिकी अधिकारी कमल किशोर मीणा, सामाजिक सुरक्षा अधिकारी आरुषि गुप्ता सहित अन्य मौजूद रहे। जनकल्याण व सुख शांति एवं खुशहाली के लिए किया गया पाठ। धौलपुर जिले के सभी आचार्यों के द्वारा जनकल्याण एवं गायों में फैले रोग लंपी शांति के लिए हर महीने सुंदरकांड पाठ, शांति पाठ, मंत्रोच्चारण आदि का शुभारंभ किया गया है। कार्यक्रम का पहला चरण मंगलवार को लाटखेड़ा हनुमान जी मंदिर, सैंपऊ रोड, धौलपुर में शुरू किया गया है, जिसमें आचार्यों के द्वारा जनकल्याण एवं गायों में फैले रोग लंपी शांति के लिए सुंदरकांड पाठ, शांति पाठ, मंत्रोच्चारण के साथ किया गया, जिसमें हनुमान जी से धौलपुर जिले के साथ पूरे देश में सुख, शांति और समृद्धि और खुशहाली के लिए कामना की गई। पाठ के पश्चात दाल चूरमा का भोग लगाया गया और भजन कीर्तन किया गया।
जय श्री राधे, जय सिया राम। हम सभी धौलपुर के जितने भी आचार्य इस समय मिल गए हैं, उन कुछ आचार्यों ने एक छोटी सी चेष्टा की है। सभी ने मिलकर के एक ग्रुप द्वारा सभी के कल्याण के लिए, जन कल्याण के लिए, सामाजिक कल्याण के लिए और विशेष रूप से गायों में होने वाला जो रोग इस समय चल रहा है, लंपी रोग, उसकी शांति प्रार्थना के लिए भगवान के आगे एक छोटा सा कार्य प्रारंभ किया है। अधिकांश हम सभी आचार्य जो हैं यजमानों के लिए कार्य करते हैं। यजमानों की शांति, कोई रोग शांति है, किसी को व्याधि शांति है, उसके लिए हम कार्य करते हैं। किंतु यह कार्य हमने जन कल्याण के लिए किया है। वह कार्य हम जब करते हैं अनुष्ठान आदि किसी एक व्यक्ति विशेष के लिए होता है। ये कार्य गायों और जनमानस जितने भी लोग हैं सबके कल्याण के लिए, समाज कल्याण के लिए हमने शुरू किया है। इसमें हम हर महीने किसी भी मंदिर पर अन्य अन्य अलग अलग जगहों पर हर महीने का प्रस्ताव रख रहे हैं। हर महीने एक कार्यक्रम करेंगे, उसमें सुंदरकांड का पाठ, शांति पाठ और कुछ मंत्रों का जप करके हनुमान जी को प्रसादी या जो भी इष्ट देव हैं, जो भी वहाँ मंदिर में देवता हैं, उनको प्रसादी और मंत्र पाठ, मंत्र जप का कार्यक्रम रख रहे हैं। हमने प्रथम कार्यक्रम श्री लाट खेरा वाले हनुमान जी पचगांव रोड पर रखा है। इस कार्य
अपना घर आश्रम बाड़ी से एक प्रभु जी को किया विदा।
अपना घर आश्रम बाड़ी ने मंगलवार को एक बार फिर अपनों से मिलाया। अपना घर आश्रम बाड़ी से आज मंगलवार को प्रभु जी अपने परिजनों के साथ विदा हुए। हुआ यूं कि दस साल पहले मेहतर टोला नानपरा बहराइच जनपद उत्तर प्रदेश निवासी आरिफ पुत्र इसाक बहराइच से भटक कर गायब हो गया था। इन्हें काफी तलाश किया लेकिन यह कहीं नहीं मिले। आरिफ के भाई मुखार अली ने बताया कि मेरे भाई की मानसिक हालत ठीक नहीं थी और एक दिन यह बिना किसी को बताए घर से निकल गए थे। सभी जगह इधर उधर देखा लेकिन कहीं नहीं मिलने के चलते धीरे धीरे परिवार को मिलने की उम्मीद खत्म हो गई थी और हमें विश्वास ही नहीं था कि एक दिन हमें यह अपना घर आश्रम बाड़ी में मिलेंगे। अपना घर आश्रम बाड़ी के कार्यालय प्रभारी राजकुमार गर्ग ने बताया कि आरिफ प्रभु जी के सेवा एवं उपचार के पश्चात इनकी मानसिक स्थिति में सुधार होने पर इन्होंने अपना पता बताया। पुलिस बहराइच जनपद उत्तर प्रदेश को सूचना देकर इनके परिवारीजनों से संपर्क किया गया और आज इनके परिवारीजन इन्हें लेने बाड़ी आश्रम पर आए। प्रभु जी के विदाई कार्यक्रम के अवसर पर सुनील गर्ग कंपनी परिवार, राष्ट्रीय संयोजक सचिव अपना घर विष्णु महेरे अध्यक्ष अपना घर सेवा समिति, कमलेश गर्ग अध्यक्ष अपना घर आश्रम, उषा मित्तल सचिव अपना घर आश्रम और सेवा साथी आदि मौजूद रहे। राजकीय कन्या महाविद्यालय धौलपुर की टीम भरतपुर के लिए रवाना। राजकीय कन्या महाविद्यालय धौलपुर की खो खो की टीम कप्तान शिवानी शर्मा के नेतृत्व में मंगलवार को एस एन महाविद्यालय हलेना भरतपुर के लिए रवाना हुई। यहां आयोजित होने वाली अंतर महाविद्यालय प्रतियोगिता में बुधवार को भाग लेंगी। टीम कोच संध्या डागोर के निर्देशन में टीम में महाविद्यालय की बारह छात्राओं को प्रशिक्षित किया गया है। टीम को रवाना करते समय महाराजा सूरजमल ब्रज विश्वविद्यालय भरतपुर के खेल परिषद के सचिव डॉक्टर देवेंद्र सिंह परमार ने टीम को सहभागिता के लिए बधाई देते हुए खिलाड़ी छात्राओं को अपना मनोबल ऊंचा रखने के लिए प्रेरित किया। इस अवसर पर महाविद्यालय के प्राचार्य डॉक्टर एम के सिंह ने व्यक्तित्व विकास में खेलों की महती भूमिका निरूपित की। वरिष्ठ सह आचार्य डॉक्टर गीताराम शर्मा एवं डॉक्टर लक्ष्मी गुप्ता ने टीम को शुभकामनाएं दी। ओ बी सी विभाग के प्रदेश अध्यक्ष का धौलपुर आगमन पर हुआ स्वागत। जिला कांग्रेस कमेटी धौलपुर ओ बी सी विभाग की बैठक का आयोजन किया गया। बैठक के मुख्य अतिथि rajasthan प्रदेश कांग्रेस कमेटी ओ बी सी विभाग के अध्यक्ष हरसाय यादव रहे। कार्यक्रम की अध्यक्षता जिला कांग्रेस कमेटी धौलपुर के निवर्तमान अध्यक्ष पंडित साकेत बिहारी शर्मा ने की। विशिष्ट अतिथि जिला कांग्रेस कमेटी के प्रवक्ता धनेश जैन रहे। जिला कांग्रेस कमेटी के ओ बी सी विभाग के जिला अध्यक्ष राजेश प्रजापति ने सभी अतिथियों का माला व साफा पहनाकर स्वागत किया। राजस्थान प्रदेश कांग्रेस कमेटी ओ बी सी विभाग के अध्यक्ष हरसाई यादव ने कहा कि केंद्र सरकार की गलत नीतियों के कारण देश में महंगाई बढ़ी है। केंद्र सरकार ने आटा, सूजी, मैदा, मखाने, मुरमुरे आदि आवश्यक वस्तुओं पर जी एस टी लगाकर आमजन को महंगाई के बोझ से दबा दिया है। डीजल, पेट्रोल सहित सभी तरह के खाद्य वस्तुओं के दाम बहुत ज्यादा बढ़ गए हैं, लेकिन केंद्र सरकार ने महंगाई को रोकने के लिए कोई कदम नहीं उठाए हैं। प्रदेश अध्यक्ष ने आगे कहा कि राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा देश को एक सूत्र में बांधने का काम करेगी। कांग्रेस पार्टी त्याग बलिदान की पार्टी है। उसके नेताओं ने त्याग बलिदान करके देश को आजादी दिलाई और देश कांग्रेस पार्टी की ओर देख रहा है। जिला कांग्रेस कमेटी के निवर्तमान अध्यक्ष पंडित साकेत बिहारी शर्मा ने कहा कि संप्रभुता, धर्मनिरपेक्षता, समाजवादी, लोकतांत्रिक अधिकारों की रक्षा के लिए हम सबको आगे आना होगा। जिला अध्यक्ष ने कहा कि अपने उद्योगपति मित्रों की जेब भरते भरते भाजपा ने आम आदमी के रोजाना उपयोग में आने वाली चीजों को इतना महंगा कर दिया है कि आम आदमी त्राहिमाम त्राहिमाम कर रहा है। केंद्र सरकार को बढ़ती हुई महंगाई पर लगाम लगानी चाहिए। आवश्यक वस्तुओं में अभूतपूर्व वृद्धि से आमजन का जीवन बेहाल हो गया है। ओ बी सी अध्यक्ष राजेश प्रजापति ने कहा कि हमें प्रदेश से जो भी जिम्मेदारी मिलेगी हम उसे ईमानदारी के साथ पूरा करेंगे। कार्यक्रम का संचालन जिला कांग्रेस कमेटी के प्रवक्ता धनेश जैन ने किया। इस अवसर पर राधेश्याम राठौर, हरविलास प्रजापति, रामकिशन प्रजापति, अमर सिंह बाड़ी, रामप्रकाश प्रजापति, रामनिवास बघेल, गोविंद सिंह बघेल, गिरीश कुमार सहित बड़ी संख्या में कांग्रेस जन मौजूद रहे। आई एस सी आई फाउंडेशन द्वारा वनों में फैलाए गए एक lakh seed balls. I S C I foundation व उनकी सहयोगी संस्था जोड़ो इंडिया के द्वारा वनों को फिर से जीवित करने के लिए सीड बॉल प्रोजेक्ट program चलाया जा रहा है, जिसके तहत देसी किस्म के बीजों से एक लाख सीड बॉल तैयार कर उन्हें पूर्व निर्धारित वन क्षेत्रों में फैलाया जा रहा है। इस कार्यक्रम के तहत राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य के साथ मिलकर वन विहार व केसर बाग के वनों में जी पी एस द्वारा पहले से चिन्हित जगहों पर शुरुआत के दो चरणों में पिचहत्तर हजार सीड बॉल्स फैलाए जा चुके हैं।
कार्यक्रम के तीसरे चरण में आज मंगलवार को पच्चीस हजार सीड बॉल्स और फैलाए गए, जिसे संस्था ने एक लाख सीड बॉल्स फैलाने का लक्ष्य प्राप्त किया। एन जी ओ के सदस्यों ने स्वयंसेवकों के साथ सुबह-सुबह लगभग पच्चीस हजार सीड बॉल्स के साथ ट्रैक्टर को लोड किया और सीड बॉल्स को स्विंग करने के लिए केसर बाग जंगल में पाँच हेक्टेयर के पहले पहचाने गए क्षेत्र की ओर बढ़ गए। पक्की सड़क से लगभग एक किलोमीटर जंगल के अंदर जाकर सीड बॉल्स फैलाई गई। I S C I foundation के समन्वयक सिद्धार्थ ने कहा कि उन्होंने सीड बॉल पहल से जुड़ने का फैसला लिया क्योंकि यह जिले में हरित आवरण को बढ़ाने का एक कम लागत वाला तरीका है, जिसमें नीम, इमली, आंवला, करंज, जंगल जलेबी और बेलपत्र सहित पांच प्रकार के देसी प्रजाति के बीजों से सीड बॉल्स बनाए गए हैं। गेंदे जैविक खाद, गोबर और अन्य प्राकृतिक खाद को बढ़ावा देने वाली जड़ और अंकुर से समृद्ध है। निदेशक श्वेता ने कहा कि हम धौलपुर वन क्षेत्रों को हरा भरा करने के लिए आगे आने वाले महीनों में और सीड बॉल्स तैयार कर रामबाग वन क्षेत्रों में भी सीड बॉल्स फैलाएंगे। धौलपुर के युवा नेता रोहित मिश्रा को मिला प्रबल प्रवक्ता का सम्मान। प्रदेश कांग्रेस कमेटी के मुख्यालय जयपुर में आज मंगलवार को धौलपुर के युवा नेता रोहित मिश्रा को एक प्रबल प्रवक्ता का सम्मान मिला। इस अवसर पर राष्ट्रीय प्रवक्ता आनंद जाट, कांग्रेस के social media incharge Vikram Swami और देश एवं प्रदेश के अन्य पदाधिकारी उपस्थित रहे। इस अवसर पर अध्यक्ष तरुण शर्मा का आभार प्रकट किया।
खबरों में फिलहाल इतना ही। कल फिर मिलेंगे कुछ नई खबरों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और आप देखते रहिए अपना लोकप्रिय चैनल फर्स्ट ट्रैक।
धौलपुर जिले की दिनभर की खबरें शाम को ही अपने मोबाइल पर देखने तथा जिले की बड़ी घटनाओं का तुरंत अपडेट प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।